नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से competition community में। आज के इस वीडियो में हम लोग इस सप्ताह का नेशनल current affairs डिस्कस करेंगे। जब चौबीस तारीख को छत्तीसगढ़ current affairs वाला सीरीज शुरू हुआ था तो उस समय आपको बताया गया था कि current affairs किस तरह से हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। प्रत्येक सोमवार को शाम को सात बजे से पहले आपको छत्तीसगढ़ current affairs मिलेगा। प्रत्येक गुरुवार को शाम सात बजे से पहले आप लोगों को नेशनल current affairs मिलेगा साप्ताहिक। और इसके अलावा कोई ऐसा टॉपिक जो बहुत इंपॉर्टेंट है और न्यूज़ में आया हो उसको हम लोग उसी वक्त उसी दिन डिस्कस कर लिया करेंगे। तो ये क्लियर है कि हम लोग का current affairs का तीन सीरीज चलने वाला है, पूरे साल भर चलेगा, ये कभी भी ब्रेक नहीं होने वाला है। पिछले साल भी हमने प्रॉमिस किया था, उस प्रॉमिस को फुलफिल किया है। तो इस साल भी जो current affairs का सीरीज शुरू हो रहा है वो पूरा रेगुलर रहेगा। फिर से सुनिएगा, छत्तीसगढ़ साप्ताहिक current affairs, नेशनल साप्ताहिक current affairs और इसके अलावा जो भी ट्रेंडिंग इवेंट्स होंगे या फिर छत्तीसगढ़ से रिलेटेड हो या नेशनल या इंटरनेशनल से रिलेटेड, हम लोग उसको भी डिस्कस करते चलेंगे। पूरे current affairs की जिम्मेदारी competition community की है, आप बिल्कुल भरोसा कर सकते हो, ये आपको गारंटी दिया जाता है। Current affair magazine, current affair videos और वेबसाइट पे भी current affairs के कंटेंट्स बहुत जल्द शुरू हो जाएंगे। जो भी साप्ताहिक current affairs यहाँ डिस्कस किया जाता है, इसका जो भी कंटेंट होगा वो वेबसाइट पे अपलोड किया जाएगा। वेबसाइट से आप लोग वहाँ हार्ड कॉपी या फिर वहाँ सॉफ्ट कॉपी भी पढ़ सकते हो, तो प्रॉपर current affairs वहाँ पर भी अवेलेबल करवाया जाएगा। इसके अलावा वेबसाइट पे current affairs के एडिटोरियल के फॉर्मेट में भी अवेलेबल करवाया जाएगा, ताकि आप उस टॉपिक को एसे के रूप में भी देख सकते हो या फिर वहाँ पर पढ़ सकते हो। तो ये सारी चीज़ें current affairs से रिलेटेड आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिलेगा और ये बात गारंटी है कि सारे current affairs के मटेरियल जो इम्पोर्टेंट होते हैं आपके एग्जाम के लिए वो हर एक चीज़ को अवेलेबल करवाया जाएगा। तो ये गारंटी है, आप बिल्कुल भरोसा कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में नेशनल current affairs में हम लोग इक्कीस फरवरी से लेकर सत्ताईस फरवरी तक के जितने भी नेशनल current affairs के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सभी को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और इस हफ्ते हमने टोटल दस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को निकाला है। इन दस टॉपिक्स को यहाँ पर लिखा गया है, आप चाहो तो इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। इक्कीस फरवरी से लेकर सत्ताईस फरवरी के बीच में ये जितने टॉपिक्स हैं मस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और एक बात और, कल अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बीस, अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बीस को दोपहर डेढ़ बजे से competition community के इस कैंपस में एक C G P S C mains guidance programme का आयोजन किया गया है, जहां पर आपको कुछ टिप्स बताए जाएंगे कि किन बातों को मेंस में ध्यान रखा जाना चाहिए। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, मेंस लिखने वाले हैं या फिर आप अभी तैयारी शुरू किए हो या किसी भी प्रकार से आप इस प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो आप कल डेढ़ बजे competition community के इस कैंपस में सादर आमंत्रित हो। तो आप आइए और इस मेंस गाइडेंस प्रोग्राम में कुछ टिप्स और कुछ रणनीतिक यानी कि स्ट्रेटजी पे चर्चा होगी, उसमें आप लोग ज़रूर शामिल होइएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो पहला टॉपिक है भारत अमेरिका स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप। आप लोगों को पता है कि अभी अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप दो दिवसीय भारत की यात्रा पर आए हुए थे। चौबीस और पच्चीस फरवरी को इनकी यात्रा थी। अमेरिका से डोनाल्ड ट्रंप सीधे अहमदाबाद आए। अहमदाबाद में दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा में नमस्ते ट्रंप का आयोजन किया गया, जहां उन्होंने भारत के लोगों को संबोधित किया। इसके अलावा वो आगरा गए और आगरा से दिल्ली, और दिल्ली में भारत और अमेरिका के बीच में रणनीतिक साझेदारी यानी कि स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप पर सहमति बनी, जिसमें से यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे हैं, जिन पॉइंट्स पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि भारत और अमेरिका के बीच में किस तरह से स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप हुआ है। जिसमें से सबसे पहले रक्षा क्षेत्र में हम बात करेंगे। स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप तो हुआ, लेकिन रक्षा क्षेत्र में एक डील भी हुआ है, एक ट्रेड भी हुआ है, और वह ट्रेड है आपका तीन अरब डॉलर का, जो कि अमेरिका भारत को हेलीकॉप्टर्स और भी बहुत सारे डिफेंस से जुड़े हुए इक्विपमेंट देगा। ये डील हुआ है तीन अरब डॉलर का। इसके अलावा थल सेना, समुद्री सेना और इसके अलावा वायु सेना पर भी बहुत सारी सहमतियां बनी हैं। इसके अलावा जो साइबर सिक्योरिटी है उस पर भी सहमति बनी है। दोनों के बीच में स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप हुआ है, दोनों के बीच में इंफॉर्मेशन आदान प्रदान करने का स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप हुआ है। तो डिफेंस सेक्टर में स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप हुआ है, इस बात को ध्यान रखिएगा। डील भी हुआ है, कितने का हुआ है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद हम लोग सेकंड पॉइंट पे आ जाते हैं, तो ऊर्जा सुरक्षा की बात होती है। ऊर्जा सुरक्षा में भारत के जो छह न्यूक्लियर रिएक्टर हैं उसमें तकनीक प्रदान करने के लिए अमेरिका के साथ में यहाँ पर स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के तहत में एक समझौता किया है। इसके अलावा अगर हम लोग साइंस एंड टेक की बात करें तो साइंस एंड टेक में भी बहुत बड़ा यहाँ पर एक स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप हुआ है, जिसमें से एक है NASA ISRO synthetic aperture radar उपग्रह, जो कि नासा और इसरो साथ मिलकर वर्ष दो हज़ार बाईस तक इसको लॉन्च करने की यहाँ पर प्लानिंग की गई है। तो इस तरह से साइंस एंड टेक में भी यहाँ पर जो रणनीतिक साझेदारी हुई है इसरो और नासा के बीच में, उस बात को भी ध्यान रखिएगा। इसके अलावा नए इनोवेशन पे भी बात की गई है, रोबोटिक्स पे भी बात हुई है। तो इस तरह से नवाचार को बढ़ावा देने के लिए भारत और अमेरिका दोनों एक साथ इस रणनीतिक साझेदारी में हिस्सा बनने वाले हैं आगे आने वाले समय में। इसके अलावा समुद्री सहयोग की बात करें तो यहाँ पर त्रिपक्षीय सहयोग की बात की जाती है। इस त्रि आ, इस त्रिपक्षीय सहयोग में भारत है, अमेरिका है और जापान है। तो इस तरह से यहाँ पर समुद्री सहयोग में भी भारत, अमेरिका और जो जापान है वो तीनों साथ में मिलकर आकर यहाँ पर जो है आगे आकर सहयोग बढ़ाने पर सहमत हुए हैं। इसके अलावा दक्षिणी चीन सागर पर भी बात हुई। दक्षिणी चीन सागर में जिस तरह से चीन का वर्चस्व बढ़ रहा है उसको काउंटर करने के लिए तीन देश भारत, अमेरिका और जापान एक साथ आकर वहाँ पर चीन को काउंटर करने की बात की गई है। इसके अलावा टू प्लस टू डायलॉग पर भी बात हुआ जो कि भारत और अमेरिका के बीच विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री पर होते हैं, इसमें भी आपस में सहयोग करने की बात की गई। इसके अलावा भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान, ये एक आपका रेक्टेंगल बनाने की बात हुई है जो आगे अभी इस पर विचार किया जाएगा। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं अफगान नीति। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अफगान में शांति और सुरक्षा स्थापित करने के लिए, एक स्टेबल गवर्नमेंट वहाँ पर प्रोवाइड करवाने के लिए, अफगानिस्तान को आतंकवाद से मुक्त करवाने के लिए यहाँ पर जो है रणनीतिक साझेदारी की गई है भारत और अमेरिका के बीच, यानी कि भारत और अमेरिका दोनों मिलकर यहाँ पर कोशिश करेंगे अफगान में पीस इस्टेब्लिश करने का। इसके अलावा आतंकवादी रोधी पहल, यानी कि टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए, चाहे वो जैसे मोहम्मद हो गया या फिर I S I S हो गया, इन सब को ख़त्म करने के लिए भारत और अमेरिका एक साथ जो है यहाँ पर साझे रणनीतिक साझेदारी में एक दूसरे के साथ आकर यहाँ पर इस आतंकवाद गतिविधियों को ख़त्म करने के लिए एक साथ सामने आए हैं। तो ये सारे जितने भी स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप हुआ है भारत और अमेरिका के बीच में इस दौरे में, इसमें से कुछ की पॉइंट्स जो हो गया, जब आपसे यहाँ पर एसे राइटिंग में इंटरनेशनल इश्यूज पे अगर यहाँ पर किसी भी तरह से कोई ऐसा टॉपिक आता है जहाँ पर इन पॉइंट्स को आप इस्तेमाल कर सको तो बेझिझक कर सकते हो, इसलिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत का जो दौरा हुआ डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा और जिस तरह से यहाँ पर रणनीतिक साझेदारी हुई है, इसके कुछ पॉइंट्स को जितना मैंने बताया उतना आप लोगों को यहाँ पर ध्यान में रखना होगा। ठीक, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलिए यहाँ देखिए जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है, भारत दुनिया की पांचवें सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, ये कह रहा है I am F यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की तरफ से, जो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस का वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जारी किया गया है। इसमें कहा गया कि भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। कितनी बड़ी अर्थव्यवस्था है भारत की, तो ये है two point nine four trillion dollar G D P के साथ भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है। और इस पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था में भारत ने पछाड़ा है किसको, फ्रांस को और ब्रिटेन को। इन दोनों से आगे निकलकर भारत जो है दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। आप लोगों को पता है कि भारत में अभी इकोनॉमिक स्लो डाउन चल रहा है, ग्रोथ रेट नीचे जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद जो है भारत I am F के अनुसार दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था अभी वर्तमान समय में बना हुआ है। इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं कि क्या वजह है कि भारत में इकोनॉमिक स्लो डाउन होने के बावजूद भी भारत जो है दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। तो जो पिछले कुछ सालों में आपने भारत का ग्रोथ रेट देखा, जी डी पी देखा, वो वो दुनिया में सबसे अधिक रहा। तो इस वजह से कहीं ना कहीं बहुत सारे फैक्टर्स को मिला के ये कहा जा रहा है कि भारत इतने ट्रिलियन डॉलर के साथ दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना हुआ है। आपने ये तो सुन लिया कि दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत है, लेकिन पांचवी अर्थव्यवस्था बनने के मायने क्या हो सकते हैं, भारत को इसका लाभ किस प्रकार से मिल सकता है, तो दो तीन पॉइंट पे यहाँ पर हम लोग बात करते हैं जिससे आपको हेल्प मिलेगा आगे अगर इस तरह के लाभ लिखना हो तो ये आप मेंस में इसका वैल्यू एडिशन कर सकते हो। तो इसमें सबसे पहला जो पॉइंट है वैश्विक ख्याति। देखिए अब यहाँ पर क्या है, भारत दुनिया की पांचवी अर्थव्यवस्था जब बना हुआ है तो इसको वैश्विक ख्याति यानी कि ग्लोबल लेवल पे पहचाना जा सकता है कि भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, एक वैश्विक पहचान मिल सकता है। दूसरे अगर हम लोग बात करें तो आर्थिक व्यवस्था पर विश्वास बढ़ेगा। जो भी इन्वेस्टर्स होते हैं तो भारत अगर दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है तो इन्वेस्टर्स का यहाँ पर विश्वास बढ़ सकता है, लोगों का विश्वास बढ़ सकता है। इसके अलावा अगर इसके बाद हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे बात करें तो यहाँ तक पर वर्ल्ड बैंक, I am F यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इन लोगों का भारत के प्रति जो है रुझान इनका बढ़ेगा। अगर भारत इनसे कोई मदद लेना चाहता है तो ये उनके मदद के लिए आगे आएंगे, क्योंकि इनको पता है भारत एक दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाले देश में से एक है। तो इस तरह से अगर भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना हुआ है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के हिसाब से, तो इसकी जो रणनीतिक ख्याति या फिर जो रणनीतिक आगे भारत बना रहा है उसमें ये एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है ये डेटा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा अगर कहीं भी आपको लगे कि इन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए मेंस के आंसर राइटिंग में तो आप लोग यहाँ पर बिल्कुल कर सकते हो। ठीक, चलिए इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ। चलिए अब आगे यहाँ पर देखिए जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है बाईसवां भारतीय विधि आयोग। बाईसवां भारतीय विधि आयोग का गठन के लिए हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट की तरफ से मंजूरी दे दिया गया है, जिसमें बाईसवां विधि आयोग का गठन जो है वो तीन वर्षों के लिए किया जा रहा है। अच्छा ठीक है, आगे बढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले एक बात और सुनिए कि जो मेंस प्रोग्राम चल रहा है हमारा, और मेंस प्रोग्राम में जो भी वीडियोस आ रहे हैं आप लोगों को पता है कि उसका टॉपिक पहले Discussion Community पर क्रिएट किया गया है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग अभी भी आंसर राइटिंग का अभ्यास नहीं कर रहे हो। एक बात ध्यान से सुन लीजिए कि बिना अभ्यास के कुछ हासिल नहीं होने वाला है, बिना अभ्यास का मेंस पेपर नहीं निकलने वाला है। और जो लोग ये सोच रहे हो कि ये सिर्फ अभी प्रोग्राम उन लोगों के लिए है जो इस साल मेंस देने वाले हैं, तो ये बहुत गलत सोच रहे हो आप लोग। जो cgpsc तैयारी करना चाहता है और जिनका इस बार प्रीलिम्स नहीं निकल रहा है, उनको लगता है ऐसा, वो अभी से मेंस का प्रिपरेशन शुरू कर दें। आगे बहुत आसानी होगी इस पेपर को क्रैक करने में। जब तक आप अपने आप को रगड़ोगे नहीं, जब तक मेहनत नहीं करोगे, जब तक अभ्यास नहीं करोगे, तब तक पेपर नहीं निकलेगा। तो Discussion Community पर विजिट कीजिए और वहाँ पर शेड्यूल के हिसाब से आंसर राइटिंग प्रैक्टिस जरूर कीजिए, उसका एनालिसिस वीडियो जरूर देखिए। हम लोग ये भी कोशिश कर रहे हैं कि जो आप लोग आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर रहे हो उस पर रिव्यू भी किया जाए।
तो आप लोग आंसर राइटिंग जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। तो हम लोग बात कर रहे थे बाईसवां विधि आयोग जो कि तीन वर्ष के लिए गठित किया जाएगा, जिस पर हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट द्वारा प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में इस पर मंजूरी दे दी गई है। अब हम लोग विधि आयोग की बात करते हैं तो इसके निकाय की, इस बॉडी की स्थिति क्या है, कौन सी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है या फिर वैधानिक निकाय है? नहीं, ये ना तो कॉन्स्टिट्यूशनल है ना वैधानिक है, यह एक सरकार के आदेश पर गठित कार्यकारी निकाय है। ध्यान रखिएगा, प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर हम लोग विधि आयोग की बात करें तो विधि आयोग का गठन क्यों किया जाता है? न्याय और विधि मंत्रालय जो है, जो कानून बनाता है, उसको परामर्श देने के लिए विधि आयोग का गठन किया जाता है। पहला विधि आयोग का गठन किया गया था अठारह सौ चौंतीस में चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस के तहत में, और उस समय इस विधि आयोग की अध्यक्षता की थी लॉर्ड मैकाले ने। और स्वतंत्र भारत का प्रथम विधि आयोग बना उन्नीस सौ पचपन में, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर हम लोग यहाँ पर इक्कीसवें विधि आयोग की बात करें, यानी कि बाईसवां अभी गठित हुआ है, इक्कीसवीं विधि विधि आयोग की जो अध्यक्षता है वो उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश बी एस चौहान द्वारा किया गया था, जो कि इकतीस अगस्त दो हज़ार अठारह को अपना जो है कार्यकाल समाप्त किया था। अब यहाँ पर समझिए कि विधि आयोग कार्य क्या करता है, विधि आयोग का गठन क्यों किया जाता है और इस बाईसवें विधि आयोग का गठन क्यों किया गया है। तो ये बाईसवां विधि आयोग जो है ऐसे कानूनों की पहचान करेगा जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है, किसको निरस्त किया जाना है, वो उस पर जो है सलाह सरकार को देगा। इसके अलावा राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के संदर्भ में मौजूद कानूनों की जाँच करना और सुधार का सुझाव देगा यह विधि आयोग। कानून और न्यायिक प्रशासन से संबंधित किसी भी विषय पर विचार करेगा और विश्व के देशों में अनुसंधान यानी कि रिसर्च प्रदान करने में अनुरोधों पर विचार करेगा। यानी कि कुल मिलाकर वर्तमान समय में भारत में किस प्रकार की कानून चाहिए उस पर विचार करेगा बाईसवां विधि आयोग। ठीक है, ध्यान रखिएगा, तीन वर्ष के लिए मंजूरी प्रदान कर दी गई है। ठीक है, बढ़ते हैं इसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलिए यहाँ पर देखिए जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण टू। चरण वन का समाप्त हो चुका है, यानी कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण जो दो हज़ार चौदह में शुरू किया गया था उसका फेज वन समाप्त हो चुका है। फेज टू के लिए हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट की तरफ से मंजूरी दे दी गई है, जो कि दो हज़ार बीस और इक्कीस से लेकर दो हज़ार चौबीस और पच्चीस तक के लिए होगा। इस पर इस दो हज़ार चौबीस और पच्चीस तक में टोटल जो बजट खर्च किया जाएगा एक लाख चालीस हज़ार आठ सौ इक्यासी करोड़ रुपए। और इस बजट में केंद्र और राज्यों के बीच जो हिस्सेदारी होगा साठ और चालीस का रेशियो होगा, यानी कि इस बजट में से साठ परसेंट खर्च केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा, चालीस परसेंट की जो फंडिंग है वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से किया जाएगा। यूनियन टेरिटरीज के लिए यही जो फंड है नब्बे और दस के रेशियो में है, नब्बे परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट और दस परसेंट यूनियन टेरिटरीज अपने फंड से इसमें वहन करेगा। इसका क्रियान्वयन किस प्रकार से होगा, यानी कि कौन सी बातों पर फोकस रखा जाएगा, ओ डी एफ यानी कि खुले में शौच से मुक्त के लिए इसमें प्लस प्रोग्राम चलाया जाएगा, यानी कि खुले में शौच मुक्त के लिए जो लोगों में जागरूकता फैलाने का काम है वो जारी रखा जाएगा। इसके अलावा घरेलू शौचालय के निर्माण पर भी फोकस किया जाएगा, जो भी बचे हुए शौचालय हैं घरेलू शौचालय उस पर भी निर्माण पर फोकस किया जाएगा। यानी कि पहले चरण में जो जिन जिन कामों को किया गया था, किस प्रकार से एक गांव को जो है स्वच्छ किया जा सकता है, इन सारी बातों पर यहाँ पर फोकस करके इसके सेकंड चरण को जो है उसकी मंजूरी हाल ही में सरकार द्वारा दे दिया गया है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, बजट ध्यान रखिएगा, दूसरा चरण कब से कब तक का ये ध्यान रखिएगा, इसका मेन पर्पस क्या है, किन बातों पे फोकस रखा जाएगा, इस बात को भी थोड़ी बहुत यहाँ पर ध्यान रखिएगा। पढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक। इसके बाद यहाँ पर देखिए जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है five G hackathon. Five G hackathon को हाल ही में किसके तरफ से जारी किया गया है? केंद्रीय संचार मंत्रालय भारत सरकार की तरफ से जारी किया गया है। क्या है ये फाइव जी हैकथॉन? एक तरह से इवेंट है, एक तरह से यहाँ पर प्रतियोगिता आयोजन किया गया है कि भारत में फाइव जी इम्प्लीमेंट करने के लिए अगर आपके पास में कुछ सुझाव है, अगर आपके पास में कुछ इनोवेटिव आइडियाज़ हैं, फाइव जी किस तरह से भारत में इम्प्लीमेंट किया जाए, किस तरह से भारत में फाइव जी से रिलेटेड यहाँ पर जो भी हैं उसका प्रोडक्शन किया जाए, उसका समाधान क्या हो सकता है, तो ये खासकर अगर आपके मन में किसी प्रकार से सुझाव है तो आप सरकार को दे सकते हो। आपके पास में जो इसका समापन है वो सोलह अक्टूबर दो हज़ार बीस तक बीस को है, यानी कि इससे पहले आप सरकार को वहाँ पर अपना सुझाव दे सकते हो। ये खासकर उन लोगों के लिए है जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस में पढ़ते हैं, जिनके पास में इनोवेटिव आइडियाज़ हैं, जो सरकार को अपना कुछ सुझाव देना चाहते हैं, तो फाइव जी हैकथॉन कार्यक्रम के तहत से सरकार को सुझाव दे सकते हो। अगर आपका सुझाव सरकार को अच्छा लगता है तो आपको यहाँ पर अवार्ड भी दिया जाएगा। सोलह अक्टूबर दो हज़ार बीस को जो है इसके समापन के अवसर पर एक मोबाइल कांग्रेस का आयोजन किया जाएगा। उस मोबाइल कांग्रेस में टोटल दो दशमलव पाँच करोड़ रुपए का पुरस्कार वितरण किया जाएगा अलग अलग चरणों में। तो फाइव जी हैकथॉन में अगर आपके पास में भी कोई बेहतर आइडिया है तो आप सरकार को दे सकते हो। क्या फाइव जी के क्षेत्र में किया जाना चाहिए, डेवलपर्स के क्षेत्र में अगर हो, छात्रों को, स्टार्टअप संचालकों, एम एस एम ई, शैक्षणिक संस्थानों तथा पंजीकृत कंपनियां, इन सब के लिए एक बेहतर अवसर देता है फाइव जी हैकथॉन। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलिए यहाँ देखिए, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है स्वर्ण भंडार। आप लोगों ने हाल ही में एक समाचार सुना होगा कि उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में तीन हज़ार टन सोने का भंडार मिला है। ये खबर बहुत फैली भी थी, लेकिन उसके बाद भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की तरफ से एक प्रेस रिलीज किया गया और उसमें कहा गया कि ये तीन हज़ार टन सोने का भंडार नहीं, मात्र एक सौ साठ किलोग्राम सोने का भंडार मिला है। तो याद रखिएगा, अगर वो खबर आपने पढ़ा होगा कि तीन हज़ार टन सोने का भंडार मिला है तो वो गलत है। सोनभद्र में एक सौ साठ किलोग्राम सोने का भंडार मिला है। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के अनुसार भारत में जो है छह सौ टन सोने का भंडार है, जो कि दुनिया में दसवां सबसे बड़ा सोने का भंडार भारत के पास है।
अगर ये तीन हज़ार सोने टन का भंडार होता तो ये जो दसवां स्थान आपको दिख रहा है, अगर इसकी पुष्टि हो जाती तो ये अभी दूसरा होता। ठीक है, तो याद रखिएगा एक सौ साठ किलोग्राम सोने का भंडार उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में मिला है। ये सोनभद्र भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए, सोनभद्र के बारे में भी याद रखिएगा। ये उत्तर प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा जिला है, किसके मामले में? क्षेत्रफल के मामले में। एक बात यहाँ पर इंपॉर्टेंट और है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, भारत का सोनभद्र एक ऐसा जिला है जिसकी चारों सीमाएं किसी न किसी राज्य से टच है और इसके दक्षिण क्षेत्र में आपका छत्तीसगढ़ स्थित है। ठीक है, और यहाँ पर कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य भी सोनभद्र में स्थित है जो कि बहुत फेमस है। गुफा चित्रकला के लिए सोनभद्र फेमस है। रिहंद नदी पर जो बना हुआ है गोविंद बल्लभ पंत सागर, इसका जो कैचमेंट एरिया है वो भी सोनभद्र जिले में स्थित है। तो इस तरह से सोनभद्र के बारे में याद रखिएगा। ये जो टॉपिक है प्रीलिम्स के लिए यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलिए इसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है हमारा, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन कहाँ आयोजन किया गया? तेईस फरवरी दो हज़ार बीस को नई दिल्ली में किया गया। इसका थीम क्या था? न्यायपालिका और बदलती दुनिया। ये पहली बार जो है अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन का आयोजन किया गया है। इसके पीछे का उद्देश्य ये है कि इस इक्कीसवीं सदी में जब हम तीसरे दशक में प्रवेश कर चुके हैं तो आने वाले समय में आने वाले समय में न्यायपालिका के सामने किस प्रकार से चैलेंजेस हो सकते हैं, उसकी भूमिका किस प्रकार से हो सकती है, इसी पर बात किया गया। और इसमें कुछ प्रमुख मुद्दे भी थे, जिसमें से प्रमुख मुद्दे में से गांधी के विचार पर बात किया गया, इसके अलावा अंबेडकर के विचार पर बात किया गया। तो इस तरह से प्रथम अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक सम्मेलन जो कि सर्वोच्च न्यायालय भारत की तरफ से आयोजन किया गया था तेईस फरवरी दो हज़ार बीस को नई दिल्ली में, थीम याद रखिएगा और इसका ऑब्जेक्टिव याद रखिएगा। ठीक, इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है world air quality report दो हज़ार उन्नीस। हाल ही में world air quality report दो हज़ार उन्नीस रिलीज किया गया और इस रिपोर्ट में एक भयावह बात यह सामने आई, दुनिया के जो नब्बे परसेंट लोग हैं वो गंदी हवा में सांस लेने के लिए मजबूर हैं, यानी कि प्रदूषित हवा में सांस लेने के लिए मजबूर हैं। सबसे ज़्यादा अगर वायु प्रदूषण का स्तर अगर हम लोग देखें कि कहाँ सबसे ज़्यादा खराब है, तो इस रिपोर्ट के अनुसार प्रथम स्थान पे है बांग्लादेश, सेकंड पे है पाकिस्तान, थर्ड पे है मंगोलिया, फोर्थ पे है अफगानिस्तान और फिफ्थ पे है आपका भारत। ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, ये दो देशों की भी बात इसमें की गई है कि यहाँ जब से जैसे अमेज़न वन में आग लगा, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में जो आगजनी हुई, इसके बाद वहाँ का जो एयर क्वालिटी है वो बद से बदतर हो गया। इस रिपोर्ट में एक बहुत बड़ा खुलासा किया जाता है कि अगर आने वाले समय में एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल नहीं किया गया तो ये स्थिति और भी भयावह हो सकती है। और दो हज़ार उन्नीस में जब एयर क्वालिटी शहरों का निकाला गया था तो उसमें भारत का जो गाजियाबाद है पूरी दुनिया में सबसे प्रदूषित शहर बनकर सामने आया था। ठीक है, तो याद रखिएगा वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस के जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पर आप लोगों को ध्यान में रखना होगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा जी ट्वेंटी देशों की बैठक, देखिए जी ट्वेंटी का यहाँ पर समझ लीजिए कि दो तरह से बैठक होता है। एक तो वित्त मंत्री और उसी देश के गवर्नर यानी कि जो सेंट्रल बैंक होता है उनके गवर्नर के बीच में होता है, इन बीस देशों के बीच में। और दूसरा जो मीटिंग होता है वो शिखर सम्मेलन होता है। तो ये अभी अभी जो है आ, उस देश के वित्त मंत्री और गवर्नर के बीच में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ, जी ट्वेंटी का मंत्री स्तरीय बैठक हुआ। ये कहाँ हुआ? रियाद में। और ये अरब देशों में पहला एक ऐसा देश है जहाँ पर जी ट्वेंटी का मीटिंग आयोजन किया गया है। इसके बाद जो है इस मीटिंग के बैठक में जो सबसे खास बात रही वो कोरोना वायरस पे चर्चा किया गया। इसके अलावा जिस तरह से वर्ल्ड इकोनॉमी स्लो डाउन की तरफ जा रही है उससे उबरने में किस प्रकार से स्टेप उठाए जा सकते हैं उस पर बात किया गया। और दो हज़ार बीस का जो शिखर सम्मेलन आयोजन होने वाला है वो भी रियाद में ही होने वाला है। ये आयोजन होगा आपका इक्कीस और बाईस नवंबर दो हज़ार बीस को, जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन। इस बात को भी यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। और एक बात ध्यान रखिएगा, यह जो मंत्री स्तरीय बैठक हुआ है इसमें जो थीम रखा गया था वो है इक्कीसवीं सदी के अवसरों का एहसास, यानी कि realising opportunity of the twenty first century for all. तो ये था हमारा कौन सा टॉपिक, जी ट्वेंटी देशों की बैठक, मंत्री स्तरीय बैठक था जिसमें उस देश के वित्त मंत्री और जो गवर्नर है सेंट्रल बैंक के उन्होंने हिस्सा लिया। इसके बाद जो इस डिस्कशन का हमारा लास्ट का टॉपिक बन जाता है वो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम से रिलेटेड है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम पहली बार बाईस फरवरी दो हज़ार बीस को ओडिशा के भुवनेश्वर शहर में इसका शुभारंभ किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से। ध्यान रखिएगा, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम जो है इसका आयोजन पहली बार किया जा रहा है। इसका उद्घाटन बाईस फरवरी दो हज़ार बीस को हुआ। कहाँ आयोजन किया गया? भुवनेश्वर, ओडिशा में। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का उद्देश्य युवाओं को खेल एवं शिक्षा के बीच संतुलित स्थापित करने में सहायता प्रदान करना है। इस प्रतियोगिता में देश के लगभग एक सौ उनसठ यूनिवर्सिटीज़ के चौंतीस सौ एथलीट सत्रह विभिन्न खेलों में हिस्सा लेंगे। तीरंदाजी होगा, ये सब सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी ये गेम जो है भारत में पहली बार आयोजित किया जाने किया जा रहा है भुवनेश्वर में। इक्कीस फरवरी को शुभारंभ हुआ और इसमें जो है टोटल एक सौ उनसठ यूनिवर्सिटी के चौंतीस सौ से ज़्यादा एथलीट्स जो हैं वो हिस्सा लेने वाले हैं। तो ये था हमारा पूरा आज का डिस्कशन। दस टॉपिक हमने डिस्कस किए इस हफ्ते के, दस ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। ध्यान रखिएगा, current affairs के कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पर मिस नहीं होगा। करंट अफेयर के लिए भरोसा कर सकते हो मैगजीन के माध्यम से, वीडियोज़ के माध्यम से, या फिर जो आने वाले समय में वेबसाइट पर कंटेंट आने वाला है उसके माध्यम से। इसके अलावा जो मेंस प्रोग्राम चल रहा है उसमें आप लोग आंसर राइटिंग प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। Discussion community पर विजिट कीजिए, जो क्वेश्चंस आपको वहाँ पे अवेलेबल करवाए गए हैं क्वेश्चंस कीजिए। उस क्वेश्चंस पे जब आप आंसर राइटिंग करोगे तो वहाँ पर रिव्यू देने का भी पूरा प्रयास किया जाएगा। इसके अलावा आपका जो मेंस प्रोग्राम वाला वीडियोस चल रहा है उसको भी देखिए, उससे सीखिए। अगर कुछ सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में चेक करके हमें आप ज़रूर बता सकते हैं। और कल डेढ़ बजे जो मेंस गाइडेंस प्रोग्राम का आयोजन किया गया है ऑफलाइन हमारे कोचिंग सेंटर में, तो आप में से अगर कोई भी इंटरेस्टेड हो तो बिल्कुल आ सकता है, आप सादर आमंत्रित हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.
C G P S C की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।